Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Council of Medical Research ICMR की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स से निकाली गई है DMRC Jodhpur द्वारा, जो कि फ्रेंड्स वेरियस पोस्ट के लिए रहेगी। इसका फ्रेंड्स यहाँ पर फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट मिल सके। और साथ में फ्रेंड्स इस वैकेंसी की डिटेल आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर। आप jobrasta डॉट कॉम के लिंक पर जाएंगे तो वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। बात करते हैं अब इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स ये वैकेंसी नोटिफिकेशन निकाली गई है टेम्परेरी या प्रोजेक्ट पोस्ट के लिए, और आप इसके लिए यहाँ पर जो अप्लाई करेंगे वो ऑफलाइन फॉर्म के थ्रू करेंगे, पर आपको उस ऑफलाइन फॉर्म को सेंड करना होगा बाय मेल। अब यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहले आपको मिलेगा प्रोजेक्ट वाइज डिटेल। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर वैकेंसी है फील्ड वर्कर की, तीन पोस्ट आपकी रहेंगी, एस टी, एस सी और जनरल के लिए एक एक पोस्ट। अठारह हजार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। यहाँ पर फ्रेंड जो ड्यूरेशन है वो एक साल का रहेगा। मैक्सिमम एज लिमिट तीस साल है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास साइंस सब्जेक्ट के साथ और साथ में दो साल का डिप्लोमा डीएमएलटी में आपके पास होना चाहिए। या फिर फ्रेंड्स बारहवीं क्लास आपने पास आउट की है साइंस सब्जेक्ट के साथ और एक साल का डीएमएलटी और एक साल का लैब एक्सपीरियंस आपके पास है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। या फिर बारहवीं क्लास में साइंस सब्जेक्ट है और दो साल का लैब एक्सपीरियंस भी अगर आपके पास है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपके पास बीएससी लाइफ साइंस है तो इसको तीन साल एक्सपीरियंस के तौर पर माना जाएगा, तो आप इसके थ्रू भी आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है प्रोजेक्ट असिस्टेंट की, तो यहाँ पर भी तीन पोस्ट है, ओबीसी की एक, जनरल की दो। इकतीस इकतीस हजार रुपये पर मंथ सैलरी मिलेगी। तीस साल आपका जो है एज लिमिट रहेगा, एक साल का पीरियड आपका रहने वाला है। ग्रेजुएशन की डिग्री बायोलॉजिकल साइंस में आपके पास और तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस, या फिर मास्टर डिग्री अगर आपके पास है बायोलॉजिकल साइंस में तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद है रिसर्च असिस्टेंट न्यूट्रिशन की वैकेंसी, एक पोस्ट है जनरल की, इकतीस हजार रुपये सैलरी है, तीस साल एज लिमिट है, एक साल का पीरियड रहेगा। ग्रेजुएट इन साइंस बायोलॉजी या होम साइंस या न्यूट्रिशन में और तीन साल का एक्सपीरियंस, या फिर मास्टर डिग्री अगर आपके पास है zoology, botany, biochemistry, biotechnology, home science में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स फील्ड वर्कर की यहाँ पर वैकेंसी है, ये इसमें भी तीन पोस्ट है, जनरल की दो और ओबीसी की एक। अट्ठारह हजार रुपये सैलरी है, एक साल का पीरियड रहेगा, तीस साल की एज क्राइटेरिया है और क्वालिफिकेशन सेम रहेगी क्योंकि ये प्रोजेक्ट दूसरा है, तो प्रोजेक्ट वाइज यहाँ पर आपको वैकेंसीज दी गई हैं। इसके बाद है टेक्नीशियन सी की वैकेंसी, सेम फील्ड वर्कर वाला आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन रहेगा, अट्ठारह हजार रुपये सैलरी है, जनरल की एक पोस्ट है, तीस साल एज क्राइटेरिया है और यहाँ पर एक साल का पीरियड आपका रहने वाला है।
इसके बाद यूडीसी की वैकेंसी है, बारहवीं क्लास पास आउट होना, पाँच साल का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है, ग्रेजुएशन की डिग्री है और दो साल का एक्सपीरियंस है और साथ में फ्रेंड्स आठ हज़ार की depression per hour computer पर स्पीड टेस्ट है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अट्ठाईस साल यहाँ पर एज लिमिट रहेगी। इनिशियल फ्रेंड्स एक साल आपका यहाँ पर जो है जॉब रहने वाली है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये वैकेंसीज की लिस्ट आपको दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए फ्रेंड्स आपको एप्लीकेशन फॉर्म इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर या डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड कर लेना है। और जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है इसमें फ्रेंड्स आपको जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स है, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स, जिसमें डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, आपका क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस प्रूफ, आपकी recent size passport size photograph, ये आपको सेंड कर देनी है ग्यारह जनवरी दो हज़ार इक्कीस से पहले दिए गए इस मेल आईडी पर। मेल आईडी पर सेंड करना है आपको। और यहाँ पर फ्रेंड्स जो सब्जेक्ट होगा, मेल जब आप सेंड करते हैं तो उसमें सब्जेक्ट का ऑप्शन होता है, उस सब्जेक्ट में आपको यहाँ पर ईमेल पे आपको यहाँ पर नेम ऑफ the post लिखना होगा जिस पोस्ट के लिए अप्लाई आप कर रहे हैं। इसमें फ्रेंड्स जो सिलेक्शन होगा, सबसे पहले शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा कैंडिडेट को और उनको बुलाया जाएगा पर्सनल डिस्कशन या इंटरव्यू के लिए। अगर यहाँ पर फ्रेंड्स ज़्यादा कैंडिडेट होते हैं तो फिर उनको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। यहाँ पर फ्रेंड्स ये ध्यान रखिएगा, सबसे पहले पर्सनल डिस्कशन या इंटरव्यू ही होगा। अगर संख्या ज़्यादा होती है एप्लीकेशन फॉर्म्स की तो रिटन एग्जाम होगा आपके रिलेवेंट डिसिप्लिन या आपकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए जो भी क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है या एज रिलैक्सेशन है, वो सब आपको यहाँ पर मिलेगा और आपको जो डिटेल्स हैं वो आपको सेंड करनी होगी प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए अगर आप S C S T O B C candidate हैं आपको रिजर्वेशन मिलेगा, पर अगर जहाँ पर जनरल की सीट है और आप जनरल के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपको कोई भी रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है अगर आप एक पोस्ट से ज़्यादा के लिए अप्लाई करना चाहते हैं सेपरेटली आपको सेंड करना होगा और इसकी लास्ट डेट पर या जब भी आप इसको सेंड करते हैं उस दिन तक आपकी जो ये डिटेल्स हैं वो आपकी काउंट होने वाली हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वैकेंसीज है ये आपकी परमानेंट जॉब नहीं है, टेम्प्रेरी जॉब है और इसके लिए आप आवेदन ऑनलाइन ऑफलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन इसलिए कि मेल करना है, ऑफलाइन इसलिए कि आपको फॉर्म को फिल करके सेंड करना है। इसके बाद यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। साथ में फ्रेंड्स आपको जो डॉक्यूमेंट्स हैं सिलेक्शन के समय आपको ओरिजिनल शो करने होंगे, जिसमें आपका education qualification, date of birth, आपका experience certificate, one self attested passport size photograph, ID proof जिसमें आप Aadhaar, PAN card, voter ID, DL कुछ भी शो कर सकते हैं, सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपके सभी डॉक्यूमेंट्स की, S C S T O B C certificate जो कि फ्रेंड्स आप ज्वाइनिंग के समय पहले आप इसको शो करेंगे या डीवी में आप शो करेंगे, इसलिए इनको आपके पास ओरिजिनल और फोटो स्टेट दोनों ही आपके पास होनी चाहिए। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो डिटेल्स हैं ये आपके नोटिफिकेशन की डिटेल्स हो गई। इसके बाद है इसका एप्लीकेशन फॉर्म। ये फ्रेंड्स इसका एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि आप प्रिंट आउट लेंगे।
फॉर्म को फिल करेंगे, स्कैन करेंगे, रिलेवेंट डॉक्यूमेंट के साथ पीडीएफ फाइल बनाएंगे और दी गई मेल आईडी पर सेंड करेंगे। आपकी फोटो आप यहां लगाएंगे। Application for the post of, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पोस्ट का कोड क्या है और नेम ऑफ द प्रोजेक्ट क्या है, ये सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जैसे नेम ऑफ द प्रोजेक्ट आपको यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद देखिए आपका नाम ब्लॉक लेटर्स में, father name, date of birth, आपका जो प्रेजेंट एज है वो आप देंगे, जेंडर देंगे, नेशनलिटी आपको देनी है, आपकी कैटेगरी, अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यस या नो कर सकते हैं, आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस क्या है, आपका मोबाइल नंबर क्या है और मेल आईडी क्या है। अब मेल आईडी फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, जिस मेल आईडी से आप सेंड करते हैं उसी मेल आईडी को आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन का, तो 10वीं, 12वीं, graduation, post graduation, other qualification जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप जानकारी यहां पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप रजिस्टर हैं मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया या स्टेट में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन नंबर को प्रोवाइड कर सकते हैं। एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पर ये मैंडेटरी है, तो नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट, आपका किस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम करते थे या करते हैं, डेजिग्नेशन क्या थी, किस पोस्ट पर आप काम करते थे, लास्ट सैलरी आपकी क्या थी, कब से कब तक आपने काम किया, टोटल ड्यूरेशन क्या है और उस पोस्ट पर क्या आप काम करते थे, शॉर्ट में आप जानकारी दे सकते हैं। मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे, मल्टीपल आप यहां पर अपनी ऑर्गेनाइजेशन की डिटेल्स दे सकते हैं। इसके बाद आपको कंप्यूटर की एप्लीकेशन की नॉलेज है या कोई सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है, आप उसकी जानकारी देंगे। टाइपिंग स्पीड आपके कंप्यूटर पर है तो आप केडीपीएच में उसकी जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद दो रेफरेंसेज जो कि आपको यहाँ जानते हो आपके कलीग्स की, आप डिटेल्स यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद आपको डिक्लेरेशन करना है, प्लेस एंड डेट लिखना है, सिग्नेचर करना है और दिए गए मेल आईडी पर सेंड कर देना है 11 तारीख से पहले। तो ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, ये इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं इन टेम्परेरी या प्रोजेक्ट पोस्ट के लिए, आप आवेदन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर आपको सब डिटेल मिल जाएंगी। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करेंगे तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की डीएमआरसी जोधपुर की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी वैकेंसी डिटेल के बारे में, इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी डिटेल मैंने आपको प्रोवाइड की है, अगर ये आपको पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.